स्वागत है आप सभी का समर्थ क्लासेस यूट्यूब चैनल पर। मैं जागृति प्रिया आप सभी के लिए Bihar Current Affairs की आज फोर्थ सीरीज़ लेके आई हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि हमारा आज के Bihar Current Affairs में कौन-कौन से मेन करंट अफेयर्स हैं। हमारा पहला पॉइंट है, टॉप टेन आदर्श पुलिस थानों में बिहार के दो जमालपुर एवं पूर्णिया थाना चुने गए। बिहार भारत के टॉप टेन आदर्श पुलिस स्टेशनों में जो है वह बिहार के दो स्टेशन जमाल, पहला जमालपुर और दूसरा जो है वह पूर्णिया थाना को जो है वह चुना गया है। हमारा अगला पॉइंट है, नीतीश कुमार जी को अनुव्रत पुरस्कार से सम्मानित किया गया। हमारे बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी को जो है वह अनुव्रत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और उन्हें यह पुरस्कार जो है बिहार में पूर्ण शराबबंदी लागू करने के लिए जैन श्वेतांबर संघ द्वारा उन्हें यह अनुव्रत पुरस्कार जो है वह प्रदान किया गया है। मैंने अपने करंट Bihar Current Affairs की तीसरी सीरीज में आप सभी को बिहार में पूर्ण शराबबंदी की कब लागू हुई तो उसकी तिथि भी बताई थी। आप सभी यदि ध्यान होगा नहीं तो चलिए मैं अब आपको बता देती हूँ। बिहार में पूर्ण शराबबंदी जो है वह पाँच अप्रैल दो हज़ार सोलह को लागू हुई थी और इसे लागू करने के लिए ही बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी को जो है वह अनुव्रत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। हमारा अगला पॉइंट है, बिहार में दो सौ नए हेल्थ एंड वेलनेस केंद्र खोले जाएंगे। बिहार राज्य में जो है वह बेहतर स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराने के लिए जो है वह दो सौ नए हेल्थ एंड वेलनेस केंद्र जो है वह खोले जाएंगे। हमारा अगला पॉइंट है, प्रेरणा योजना। बिहार सरकार के द्वारा प्रेरणा योजना की शुरुआत जो है वह की गई है और बिहार सरकार द्वारा प्रारंभ प्रेरणा योजना जो है वह बाल विवाह एवं कम अंतराल पर बच्चे को जन्म लेने से रोकने के लिए योजना बनाई गई है। और यह योजना जो है इसमें दो मेन पॉइंट्स आपको याद रखो। प्रेरणा योजना का संबंध किससे है? बाल विवाह को रोकने से एवं कम अंतराल पर बच्चे को जन्म लेने से रोकने के लिए यह योजना जो है प्रेरणा योजना वह बनाई गई है। हमारा अगला पॉइंट है, Bihar easy school tracking best mobile app का शुभारंभ किया गया। बिहार में प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों के निरीक्षण के लिए बिहार इजी स्कूल, इसका बेस्ट है, इसका फुल फॉर्म है Bihar easy school tracking mobile app launch किया गया। आपको इसका फुल फॉर्म को ध्यान में रखना होगा। हमारा अगला पॉइंट है, बिहार के माहुली गांव में सोलर स्टडी लैम्प वितरण सेंटर का शुभारंभ हुआ। बिहार राज्य के आरा गांव में सोलर स्टडी लैम्प वितरण सेंटर का जो है वह शुभारंभ किया गया और यह योजना जो है और यह स्टडी लैम्प वितरण सेंटर की स्थापना जो शुरुआत जो है वह केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा आरा के माहुली गांव में सोलर स्टडी लैम्प वितरण केंद्र सेंटर स्थापित किया गया है। आपको इस गांव का नाम याद रखना है, आरा जिले के अंदर माहुली गांव, इसको आपको ध्यान में रखना है। हमारा अगला पॉइंट है H D F C bank की सौवीं ब्रांच जो है वह पटना में खोली गई है। कहाँ खोली गई है H D F C bank की सौवां ब्रांच? तो वह पटना में खोली गई है। आपको इसको ध्यान में रखना है। हमारा अगला पॉइंट है गया के शेरघाट में फोटोवोल्टिक मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट की स्थापना की गई है। गया के शेरघाट में जो है वह वहाँ पे फोटोवोल्टिक मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट की जो है वह स्थापना की गई है। हमारा अगला पॉइंट है S C S C S T S C S T के खिलाफ सबसे ज़्यादा अपराध में बिहार में हुए हैं। हमारा इसका अगला पॉइंट देख लेते हैं, क्या है इसकी खासियत बातें। NCRB national crime records bureau के डेटा के अनुसार एससी एसटी के खिलाफ सबसे ज़्यादा अपराध जो है वह बिहार में होते हैं, जबकि एसटी के खिलाफ सबसे ज़्यादा अपराध जो है वह कहाँ होते हैं? मध्य प्रदेश में। एवं एससी के खिलाफ जो है वह सबसे ज़्यादा अपराध कहाँ होते हैं? राजस्थान में दर्ज किए गए हैं। आपको एसटी और एसटी के खिलाफ किन राज्यों में सबसे ज़्यादा अपराध हुए हैं, इन दोनों फैक्ट्स को आपको ध्यान में रखने होंगे। एसटी के खिलाफ मध्य प्रदेश, एससी के खिलाफ राजस्थान में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बिहार सबसे गरीब राज्य, बिहार जो है वह सबसे गरीब राज्य दर्ज किया गया है और यह जो है उसे चौथे राष्ट्रीय परिवार एवं स्वास्थ्य सर्वेक्षण के अनुसार दिल्ली देश को जो है वह सबसे अमीर राज्य और बिहार राज्य को जो है वह सबसे गरीब राज्य घोषित किया गया है। यहाँ पे 50% परिवार सबसे निचले आय वर्ग में है। यहाँ पे 50% परिवार जो है वो सबसे निम्न तबके में आते हैं, इसलिए बिहार जो है वह सबसे गरीब राज्य दर्ज किया गया है। महादलित विकास मिशन के लिए रुपीज 150 करोड़ की स्वीकृति प्रदान की गई। यह राशि जो है वह बिहार कैबिनेट द्वारा स्वीकृति की गई। आपको यह राशि जो है उसको ध्यान में रखना होगा किस मिशन के अंतर्गत यह राशि स्वीकृति की प्रदान की गई है। तो महादलित विकास मिशन के लिए रुपीज 105 करोड़ की स्वीकृति जो है वह प्रदान की गई है।
पटना में गुल्लक बच्चा बैंक की शुरुआत। आप सभी ने bpsc का 63 पीटी एग्ज़ाम दिया है तो उसमें यह क्वेश्चन आ चुका है। आप सभी इसको प्रश्न से भली भांति परिचित होंगे कि इसमें क्वेश्चन आया था कि गुल्लक बच्चा बैंक कहाँ स्थित है। ऑप्शन में इसका आंसर होगा पटना। तो इसकी शुरुआत कब हो गई थी, इसकी डेट आगे हम लोग जान लेते हैं। इसकी शुरुआत 14 नवंबर 2009 को पटना में की गई थी। इसकी शुरुआत कब की गई थी पटना में? 14 नवंबर बाल दिवस के दिन। वर्ष आपको याद रखना होगा 2009 को पटना में की गई थी। और यह बैंक जो है वह बिहार सरकार के मानव संसाधन विभाग की संस्था बाल भवन किलकारी के जरिए संचालित होता है। यह बिहार सरकार के HRD resource HRD department मानव संसाधन विभाग की संस्था जो है बाल किलकारी, उसके जरिए इसे संचालित किया जाता है इस बैंक को। बच्चा बैंक जो है वह गरीब बच्चों की एक सामूहिक गुल्लक है, जिसमें पटना के झुग्गी झोपड़ी इलाकों में रहने के बच्चे अपनी बचत करके रुपये पाँच दस जमा करते हैं और इन पैसों को किताब कॉपी के अलावा अपनी आकस्मिक ज़रूरतों के लिए इस्तेमाल करते हैं। इस तरह से गरीब बच्चे जो हैं गुल्लक बच्चे बच्चा बैंक योजना के तहत जो है पाँच दस रुपये जमा करके उन्हें अपनी पढ़ाई लिखाई के खर्चे और अपने आकस्मिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए जो है वो इस्तेमाल करते हैं गुल्लक बच्चा बैंक को। अगला पॉइंट है, पटना के फुलवारी शरीफ में एक हाई सिक्योरिटी जेल का निर्माण किया जाएगा। पटना के फुलवारी शरीफ में जो है वह एक हाई सिक्योरिटी जेल का शुरुआत जो निर्माण जो है वह किया जाएगा। फोर जी कनेक्टिविटी के मामले में पटना पहले स्थान पर। फोर जी कनेक्टिविटी की जो अवेलेबिलिटी है उसके मामले में पटना जो है टॉप पोजीशन पे है और भारत के लगभग ट्वेंटी सबसे बड़े शहरों में चालीस कनेक्टिविटी फोर्टी प्रतिशत कनेक्टिविटी के मामले में पटना पहले पोजीशन पे है। टॉप ट्वेंटी सिटीज़ में जो है पटना वो जो है वो फोर्टी परसेंट कनेक्टिविटी के साथ टॉप पोजीशन पे आया है। जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डा पटना पर जैव आपदाओं पर अपना पहला मॉक अभ्यास आयोजित किया गया। पटना के एयरपोर्ट का नाम आप सभी को ध्यान में रखना होगा। जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डा पटना एयरपोर्ट का नाम है, जहां पे जैव विकास जैव आपदाओं के लिए जो है वह उस पहला मॉक अभ्यास जो है वह किया गया। आपदा प्रबंधन प्राधिकरण एनडीएमए द्वारा नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, इसका फुल फॉर्म है एनडीएमए का नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी द्वारा जो है लोकनायक जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डा पटना पर जैव आपदाओं पर अपना पहला मॉक अभ्यास जो है वह आयोजित किया गया।
हमारा अगला पॉइंट है, मधुबनी रेलवे स्टेशन पर मिथिला चित्रकला का शुभारंभ किया गया। बिहार राज्य में मधुबनी जिले में जो है वह उसके रेलवे स्टेशन पे जो है किस चित्रकला की शुरुआत किया गया, तो मिथिला चित्रकला। उस स्टेशन को सुंदर बनाने के लिए यह मिथिला चित्रकला जो है रेलवे स्टेशन पर शुरुआत की गई है। आप सभी जानते हैं मिथिला चित्रकला जो है बिहार के मिथिला राज्य से संबंधित है। बिहार राज्य के दरभंगा जिले के और बिहार और नेपाल में भी यह प्रचलित है। इसके दो भाग होते हैं, भित्ति चित्र और अरिपन चित्र। आपको इन दोनों चित्रों को ध्यान में रखना होगा, इसके दो पार्ट होते हैं। स्टेशन परिसरों के सौंदर्यीकरण के लिए पूर्व मध्य रेलवे के मधुबनी स्टेशन दूसरा पुरस्कार। हमारे अगले पॉइंट में शामिल है कि स्टेशन को सुंदर बनाने के लिए जो है पूर्व मध्य रेलवे का जो है मधुबनी स्टेशन उसे सेकेंड अवार्ड से सम्मानित किया गया, दूसरा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और मध्य रेलवे के बल्हार शाह तथा पूर्व मध्य रेलवे के मधुबनी स्टेशन तथा दक्षिणी रेलवे स्टेशन के मधुबनी स्टेशन को संयुक्त रूप से दूसरा पुरस्कार प्रदान किया गया। आपको ध्यान रखना कि मध्य रेलवे के बल्हार शाह और पूर्व मध्य रेलवे के मधुबनी स्टेशन और साउथ साउथ रेलवे के मदुरै स्टेशन को जो है सो संयुक्त रूप से एक साथ जो है सेकेंड पुरस्कार, दूसरा पुरस्कार प्रदान किया गया है। हमारा अगला पॉइंट है भागलपुर और गया में जल आपूर्ति में सुधार के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ जो है 84 मिलियन डॉलर के ऋण का समझौता किया गया है। भागलपुर और गया में जल आपूर्ति में सुधार के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ जो है वह 84 मिलियन डॉलर ऋण का जो समझौता हुआ, क्या आपको इसको राशि का ध्यान रखना चाहिए। 84 मिलियन डॉलर का समझौता किया गया है भागलपुर और गया में। सोन नदी पर जो है वह बिहार झारखंड की संयुक्त परियोजना उत्तरी कोयल जलाशय परियोजना का शुभारंभ किया गया। और यह योजना का परियोजना का जो शुभारंभ हुआ जल संसाधन नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय द्वारा उत्तरी कोयल जलाशय परियोजना के कार्यों को पूरा करने के लिए बिहार और झारखंड के साथ समझौता ज्ञापन एमयू पर जो है वह हस्ताक्षर किए गए हैं। स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना चलाई गई। स्टूडेंट्स क्रेडिट कार्ड योजना जो है उस वो बिहार राज्य में चलाया गया है बिहार के स्टूडेंट्स के लिए। इस योजना के तहत जो है उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए छात्रों को यह योजना जो है वह ऋण उपलब्ध करवाया करवाता है। और इस योजना के तहत एक निगम की स्थापना की गई है जिसके माध्यम से मात्र चार प्रतिशत की ब्याज दर के साथ जो है वह ऋण मुहैया कराया जाता है।
और इस क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ जो है वह दिव्यांग छात्राओं एवं ट्रांसजेंडरों को सिर्फ एक प्रतिशत की ब्याज दर रेट के साथ जो है वह ऋण प्रदान किया जाएगा। तो इस तरह से बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना जो है दिव्यांग छात्रों एवं ट्रांसजेंडरों के लिए काफ़ी लाभदायक है उच्च शिक्षा प्राप्ति के लिए। मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना का शुभारंभ किया गया। मुख्यमंत्री द्वारा बिहार सरकार द्वारा मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति सिविल सेवा को प्रोत्साहित करने के लिए योजना का शुभारंभ जो है वह किया गया है। इस योजना के तहत अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति दोनों को सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना महादलित समुदाय को में पढ़ाई में आगे आने के लिए यह योजना जो है लॉन्च किया गया है। इस योजना के तहत S C, S T, E B C को यू पी एस सी और बीपी सिविल सेवा में पीटी परीक्षा उत्तीर्ण करने पर पचास हजार से एक लाख रुपए तक की प्रोत्साहन राशि जो है वह प्रदान की जाएगी। यदि एस सी एस टी उन लोगों ने यदि यूपीएससी और bpsc के प्रीलिमिनरी एग्जाम प्रारंभिक परीक्षा में जो यदि पास कर लेते हैं, वो उत्तीर्ण कर लेते हैं, उन्हें जो है पचास हज़ार से एक लाख रुपए तक की राशि जो है प्रोत्साहन से उन्हें प्रदान किया जाएगा। हमारा अगला पॉइंट है मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक रोजगार योजना ऋण योजना का शुभारंभ किया गया। मुख्यमंत्री द्वारा जो है अल्पसंख्यक रोजगार ऋण योजना को शुरुआत किया गया है और इस योजना के तहत जो है अल्पसंख्यक समुदाय के बेरोजगार, वो भी 18 से लेकर के 50 वर्ष तक की आयु वर्ग के लोगों को रोजगार उपलब्ध कराने हेतु रुपये पाँच लाख तक का ऋण प्रदान ले सकते हैं वे लोग इस योजना के तहत, और उन्हें बेरोजगारों के लिए यह योजना के तहत वे लोग ऋण प्रदान कर रहे हैं। अगला पॉइंट है के एस द्विवेदी बिहार के नए डीजीपी नियुक्त किए गए। हमारा अगला पॉइंट है के एस बिहार के के एस द्विवेदी जो है वह बिहार के नए डीजीपी नियुक्त किए गए हैं। आईएनएस विक्रमादित्य बिहार रेजिमेंट में शामिल हुआ गया। आईएनएस विक्रमादित्य जो है बिहार रेजिमेंट में शामिल किया गया है। यह औपचारिक रूप से जो है भारतीय सेना के बिहार रेजिमेंट में शामिल किया गया है। विक्रमादित्य जो है भारतीय सेना के बिहार रेजिमेंट, आपको ध्यान रखना होगा कि आईएनएस विक्रमादित्य बिहार रेजिमेंट में शामिल किया गया है। और इसका वाक्य भी आपको ध्यान रखना है, इसका मेन सेंटेंस क्या है, इसका ध्येय वाक्य जो है वह है विक्ट्री थ्रू ज्वाइननेस है। क्या है इसका? Victory through jointness, victory through jointness है इसका वाक्य। अगला पॉइंट है हमारा रक्सौल और काठमांडू के बीच रेलवे लिंक स्थापित किया जाएगा। रक्सौल और काठमांडू जो है उसके बीच जो है रेलवे लिंक का स्थापित किया जाएगा। हमारा अगला पॉइंट है छठवें Commonwealth Parliamentary Association for India Region Conference का आयोजन पटना में किया गया।
देखिए, छठवें Commonwealth Parliamentary Association for India Conference का जो है आयोजन वह पटना शहर में किया गया था। ये कॉन्फ्रेंस सम्मेलन, आपको सभी सम्मेलनों को ध्यान रखना चाहिए कि कौन से सम्मेलन बिहार के किस शहर में हुए या फिर भारत या फिर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुए तो वो भी किस शहर में हुए, क्योंकि अभी कि हमारे एग्जाम एग्जाम में जो है सम्मेलन से बहुत क्वेश्चन करंट अफेयर्स सीरीज में आते हैं। हमारा अगला पॉइंट, इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट पर प्रतिबंध लगाया गया। अब बिहार सरकार ने जो है पूर्ण शराबबंदी के बाद जो है ई सिगरेट्स पर भी जो है वह प्रतिबंध लगाना लगा दिया है। बिहार सरकार द्वारा इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट पर प्रतिबंध लगा दिया है और इसके अब लोग ई सिगरेट भी नहीं पी सकते हैं और बिहार सरकार द्वारा यह एक उल्लेखनीय कदम उठाया गया है। तथा सिगरेट बेचने पर भी प्रतिबंध लगाने वाला बिहार देश का जो है वह बारहवां राज्य बन चुका है। सिगरेट बेचने पर भी प्रतिबंध लगा दिया है बिहार ने और ऐसा करने वाला बिहार जो है वह भारत का बारहवां राज्य जो है वह बन चुका है। नीतीश कुमार को प्रथम मोहम्मद मुफ्ती मोहम्मद शहीद अवार्ड से सम्मानित किया गया। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को जो है वह उन्हें प्रथम मुफ्ती मोहम्मद सईद अवार्ड से जो है वह सम्मानित किया गया है। यह अवार्ड नीतीश कुमार जी को जो है उनके उल्लेखनीय लोक सेवा एवं सार्वजनिक जीवन में योगदान देने हेतु जो है वह प्रदान किया गया है। उनका उन्होंने उल्लेखनीय योगदान दिया है लोक सेवा में सार्वजनिक जीवन में योगदान हेतु, इसलिए उन्हें प्रथम मोहम्मद मुफ्ती मोहम्मद सईद अवार्ड जो है उसे सम्मानित किया गया है। आप सभी को यदि हम मेरा हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे अपनी सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स के ज़रूर बताएं। Thanks for watching. धन्यवाद।